नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel KR exam में। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को मालूम है कि झारखंड में साठ चालीस के ऊपर कुछ दिन पहले बहुत ही ज़्यादा विरोध हो रहे थे, जिसके बाद में झारखंड सरकार ने इस पर फाइनल फैसला जो है वो कल के डेट में ले लिया है, जिसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे कि क्या साठ चालीस को पूरी तरह से हटा दिया गया, क्या साठ चालीस के अनुसार ही अब बहालियाँ होगी या फिर साठ चालीस के अनुसार बहाली नहीं होगी। ये सभी जानकारियाँ इस वीडियो में आपको देने वाले हैं, तो आप लोग पूरा वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और इससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साइड में बेल आइकॉन की घंटी है उसको भी दबा लीजिए, ताकि दोस्तों झारखंड में आने वाली जितनी भी नई नई वैकेंसियां हैं सभी की हर पल की जानकारियां आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने इस समय आज के हिंदुस्तान के न्यूज़पेपर को ओपन कर रखा हूं। तो चलिए देखते हैं कि इसमें फाइनल फैसला जो है वो क्या लिया गया है। देखिए यहाँ सबसे पहले बोल रहा है कि प्रदेश में साठ चालीस नीति से नियोजन। चलिए देखते हैं अब इसको पूरा डिटेल में। देखिए यहाँ सबसे पहले बोल रहा है कि झारखंड सरकार में पदों व सेवाओं की रिक्तियों में साठ चालीस की नीति से ही नियोजन होगी। जी हाँ दोस्तों, कल की डेट में जो फाइनल फैसला लिया गया है, जिसमें यही फाइनल फैसला लिया गया है कि आपका जो नियोजन होगा, जो आपका नियुक्तियां होगी, वो आपका साठ चालीस के अनुसार ही होगी, ना कि आपका हंड्रेड परसेंट वाला जो उन्नीस सौ बत्तीस वाला वो आपका अभी लागू नहीं होगा। ये आपका फाइनल फैसला कल की डेट में ले लिया गया है कि साठ चालीस के अनुसार ही आपका भर्तियाँ होगी। ठीक है, देखिए आगे बोल रहा है कि सरकार ने विधानसभा के मानसून मानसून सत्र में विधा विधायक अंबा प्रसाद के सवाल के जवाब में यह बात स्वीकार की है। आगे बोल रहा है कि अंबा प्रसाद ने सवाल किया था कि राज्य में साठ चालीस की नियोजन नीति का व्यापक विरोध स्थानीय लोग कर रहे हैं और इस मामले में अब तक अंतिम निर्णय जो है वो नहीं लिया गया। ठीक है, इसके जवाब में सरकार ने स्पष्ट किया कि झारखंड में पदों व सेवाओं की सीधी भर्ती के लिए मेरिट कोटि में चालीस व आरक्षित कोटि में, यहाँ पर बोल रहा है कि आरक्षित कोटि में उसके बाद कि साठ प्रतिशत जो है वो साठ प्रतिशत रिक्तियाँ भरी जाएगी, मतलब साठ चालीस के अनुसार ही आपका जो भर्ती है वो आपका होगी। उसके बाद बोल रहा है कि सोमवार को अल्पसूचित प्रश्नकाल के दौरान विधायकों के सवालों पर सरकार की ओर से यह लिखित जवाब दे दिया गया है। लिखित जवाब में फाइनल आपका कर दिया गया है कि साठ चालीस के अनुसार ही आपका सभी बहालियाँ होगी, मतलब जो आपका बहालियाँ जो है वो रद्द होने का जो चांस था वो आपका हट गया है। मतलब अब कोई भी बहाली जो अभी तक निकाला गया है वो कोई भी अब आपका रद्द नहीं हो सकता, क्योंकि साठ चालीस के अनुसार ही आपका जो है वो बहालियाँ आपका करेगी। ठीक है, उसके बाद देखिए आगे यहाँ पर बताया गया है कि सरकार ने अपने जवाब में कहा है कि यहाँ पर जो लिखा गया है वो बोल रहा है कि सरकार ने अपने जवाब में कहा कि आरक्षित कोटि के सीटों में अनुसूचित जाति के लिए दस परसेंट, अनुसूचित जनजाति के लिए छब्बीस परसेंट, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए आठ परसेंट और पिछड़ा वर्ग के लिए जो है छः प्रतिशत सीटें आरक्षित हैं। और आर्थिक रूप से कमजोर जिसमें एस सी, एस टी वो और ओ बी सी जो है वो नहीं है, जिसको जो है दस प्रतिशत आरक्षण का प्रावधान किया गया है। ठीक है, उसके बाद बोल रहा है कि सरकार ने स्पष्ट किया है कि इसी आरक्षण के अनुरूप वर्तमान में राज्य में नियुक्तियां की जा रही है। तो अभी तक जितने भी नियुक्तियां हो रही है, जैसे कि उत्पाद सिपाही हो गया, J S S C C G L हो गया, ठीक है। तो ये सब जो है यदि नियोजन नीति यदि चेंज हो जाती तो फिर ये सब रद्द होने का जो है संभावना था, लेकिन नियोजन नीति आपका चेंज नहीं हुआ, ये सब रद्द नहीं हो सकता है, ठीक है। इसीलिए आप लोग अपना तैयारी को जारी रखें। उसके बाद देखिए आगे यहाँ पर बताया गया है कि सरकार ने यह भी कहा कि रिक्तियों में आरक्षण आरक्षण विधेयक 2022 के पारित होने के बाद आरक्षण में वृद्धि करेगी, यह विधायी कार्य प्रक्रियाधीन है, ठीक है। तो दोस्तों यही था आपका जो जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, जो भी जानकारी था वो मैंने आपको बता दिया। उम्मीद करता हूँ कि आपको सभी जानकारी मिल गई होगी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़े रहिए, ताकि दोस्तों आने वाली जितने भी नई नई भर्तियाँ हैं सभी की हर पल की जानकारियाँ आपको मिलते रहे।